मेरी आवाज ही पहचान है, इसमें VERB कहाँ। बात क्या हुआ डियर स्टूडेंट्स, Shiksha Mantra अब से हो गया है एडू ब्लॉगिंग। इसका मतलब ये हुआ कि देखो ये जो गाना है ना, Naam gum jayega चेहरा भी बदल जाएगा, मेरी आवाज भी पहचान है, ये जो गाना है Lataji का, इसमें VERB कहां से आया, ये कैसे हमारा VERB का जो सीखने का पैटर्न है, जो तरीका है, actually how we want to learn verbs, it uh, helps us a lot. It helps us a lot to learn verb. So here today in this particular edu vlogging of Shiksha Mantra, we are going to discuss how Naam Gum Jayega is related to our lexical verbs or the concept of verb. So let's begin our fresh discussion on Shiksha Mantra. Yes dear friends, verb एक ऐसा चीज है जिसको हमें बहुत बहुत अच्छे से सीखना पड़ेगा, जानना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि VERB के अंदर बहुत कुछ होता है और इसमें एक टर्म मैंने बता दिया और वो टर्म है ये कि LEXICAL VERBS। ये LEXICAL VERBs हम सीखेंगे। We have to learn lexical verbs well, but before we learn lexical verbs, we have a lot of other verbs to learn for. So let's begin our discussion with the verbs first. कैसे होता है ये सारे verbs? ये बहुत ही टिपिकल होता है। क्यों? क्योंकि जब तुम्हें कोई VERB बनाना पड़ता है, when you have to form some verbs, you take help from several other verbs together. बहुत सारे VERB की जरूरत पड़ जाते हैं कभी-कभी, क्योंकि verb most of the time आते हैं, कैसे आते हैं, एक phrase की तरह। सो, इसीलिए पहले ये जानना जरूरी हो गया कि auxiliary verbs क्या होता है।
आएंगे LEXICAL VERBs। ये जो LEXICAL हम आज डिस्कस करने जा रहे हैं, ये LEXICAL VERBs के बारे में तो हम जानेंगे। We'll discuss about lexical verbs, but before that we must know what is auxiliary verb. Auxiliary verb means what? Auxiliary means am, is, are, was, were, shall, will, should, could, would, may, might, the long list. And there's also you get primary auxiliary and modal auxiliaries. But the most important factor is that ये जो auxiliary verb है ना, इसका कोई चेंज नहीं होता, इसका फॉर्म यही रह जाता है। पर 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 auxiliary verb करते क्या? ये तो फॉर्मेशन में हेल्प कर देते हैं, क्योंकि ये कोई सेंस डेवलप नहीं करता। अगर मैंने, अ, ऐसे बोल दिया जी कि, अ, we are learning verbs, now we are learning, ये जो आर जो auxiliary verb है ना, इसका तो कोई मतलब नहीं, तुम्हें इसका कोई सेंस नहीं मिलेगा, इसीलिए ये ऑक्सिलरी है। क्योंकि ये जो auxiliary verb है इसका काम ही है सपोर्ट करना, और ये जो सपोर्ट प्रोवाइड करता है ना, इसके सपोर्ट से ये नए नए वर्ब फॉर्मेशंस लगा देता है, एक से बढ़कर एक वर्ब फॉर्म्स बना देता है। कैसे? It helps us in formation of tense, in formation of voice, in formation of mood, but इसका कोई सेंस नहीं होता, इसीलिए इसका कोई चेंज नहीं होता। अगर, अगर तुम्हें विल मिल गया, कैन मिल गया, कुड मिल गया, माइट मिल गया, इसका कोई चेंज नहीं होता, इसीलिए ये ऑक्सिलरी होता है। पर ये LEXICAL क्या होता है, पहले ये समझो कि ये जो LEXICAL टर्म है ना, ये LEXICAL टर्म का मतलब क्या होता है। It means it's related to vocabulary or words of a particular language. ये जो LEXICAL होता है ये सभी लैंग्वेज में आता है, ऐसा नहीं कि LEXICAL सिर्फ तुम्हें मिलेगा ENGLISH में ही मिलेगा। LEXICAL का मतलब होता है ये कि ये सारे हमारे जो वोकाबुलरी होता है, वर्ड्स होता है, उसका सेंस होता है, वो रिलेटेड होता है। इसका मतलब ये हो जाता है कि VERB का जो सेंस वाला पार्ट है ना, वो होता है lexical. So if we make it very simple, what happens? Those verbs which aren't auxiliary, you have a list of auxiliary verbs. बात यही है ना, auxiliary verb के लिए तुम्हारे पास एक लिस्ट होता है। Shall, will, can, could, may, might, am, is, are, was, were, so, so many of them. ये सारे जो auxiliary verb का लिस्ट होता है, इसको छोड़ो।
ये auxiliary verb को साइड में रख दो, उसके बाद जो सारे सारे VERB तुम्हें आता है सभी होता है क्या? सभी VERB होता है तुम्हारा LEXICAL VERB। क्योंकि क्योंकि ये सारे LEXICAL VERBs जो आते हैं इसके साथ एक मीनिंग लाकर देते हैं हमें। हमें जो एक्शन का मतलब समझ आता है ना, वो मतलब आते हैं कहां से? वो तो आते हैं LEXICAL VERB से। इसीलिए ये समझो कि अगर कहीं पर लाइट है तो तुम क्या कहोगे? अगर मैं तुम्हें बताऊं, let's define light, you may say so many things, particles, etcetera etcetera etcetera, that will be learned in physics. But if I say what is darkness, define darkness, what you will do? You will just put out all the lights and you will say, sir, lack of light is actually darkness. So जहां लाइट नहीं होता है वही होता है डार्कनेस। ऑक्सिलरी और LEXICAL ये भी ऐसा ही होता है। ऑक्सिलरी को छोड़ो, साइड में रख दो वो सारे auxiliary verbs को, उसके बाद जो आते हैं ना वो होता है LEXICAL। पर इससे Lataji का Naam gum jayega, चेहरा भी बदल जाएगा, मेरी आवाज ही पहचान है। इसका क्या मतलब होता है? होता है, देखो भाई, अगर मैंने ऐसा एक VERB लगा दिया प्ले, इसका नाम है प्ले, नाम तो मिल गया, आवाज भी मिल गया। Here if you consider, here आवाज डजंट मीन साउंड। हाँ, ये आवाज का जो मतलब निकल कर आते हैं ना, इसे साउंड मत समझो, इसको सेंस समझो। So play, it has a sense. This particular word play has a sense. इसका तो सेंस होता है, इसका तो एक मतलब आ जाता है। तो अगर इस VERB से कोई मतलब मिल जाते हैं, इसका मतलब ये होता कि इसका सेंस आ गया, सेंस आने से ये बन गया LEXICAL VERB। तो क्या हुआ, नाम तो मिल गया, लेकिन ये जो नाम गुम जा रहा है, ये जो चेहरा बदल जा रहा है, ये जो सारे बातें चल रहा है, Lataji, Lataji ने जो बात कही है वो कहां से मिला VERB में? चलो ये देख लेते हैं। इसका नाम तो मिल गया हमें, पर ये गुम जाता है कैसे? अगर इसे तुम प्लेड या प्लेइंग में कन्वर्ट करोगे, सो विद दिस कन्वर्शन इसका नाम तो गुम गया, प्ले हो गया प्लेड या हो गया playing. So what happens, there comes a change. इसका नाम गुम हो गया, चेहरा भी बदल गया। लेकिन अगर तुम्हें चाहिए कि इससे भी ज्यादा दिखाओ सर, इससे भी ज्यादा दिखाओ, तो देखो बच्चे कैसे होते हैं ये, इससे भी ज्यादा चेंजेस आते हैं। कैसे? अगर गो इसे ले लिया मैंने, तो चलो इसको तुम डिफरेंट फॉर्म में ढूंढो। कैसे ढूंढते हैं हम? हम इसे लगा देते हैं ऐसा भी form, went and also gone. Gone में तो गो का कुछ है, लेकिन what's about went? It's a different form, it's completely different. So चेहरा भी बदल गया, नाम भी गुम गया, लेकिन कुछ तो रह गया। मेरे पहचान कैसे? मेरे बच्चों ये जो VERB है ना, इसका पहचान कहाँ रहेगा? इसका पहचान रह गया इसकी सेंस में, इसकी आवाज में। इसीलिए आवाज को पकड़ो। अगर आवाज को पकड़ लिया, if you can catch the sense, the sense of the word, the verb gets lexical. That means lexical are verbs which changes their forms, which changes their, yes, नाम भी बदलता है, चेहरा भी बदलता है, फॉर्म बदल जाता है, लेकिन it doesn't change its sense. The sense remains there, only forms changes, and those verbs which has a particular sense which doesn't vanish, which doesn't get vanished with the change of its forms, the meaning, the sense remain the same. We call it lexical verbs. Yes, dear friends, so whenever we talk of verb, we must remember the sense with which the verb goes is called lexical verbs, and lexical verbs is actually the star of our sentences. So फिर भी Lataji का गाना याद रखो, Naam gum jayega, चेहरा भी बदल जाएगा, मेरी आवाज ही पहचान है, यही रह जाएगा। हाँ, सो यही होता है अपना lexical verbs. So I hope you have understood what is lexical verb, and if you have any problem, if you have any query, you have your own comment section here to write down. And also, if you have stumbled upon this channel, अगर आ ही गए हो ना, और अगर लग रहा है कि यहां कुछ सीख सकते हो, क्योंकि अपना जो एडू व्लॉगिंग है Shiksha Mantra में, यहां पर शिक्षा की बातें चलते हैं, लेकिन Here the education is not the conventional education. ऐसा जो एजुकेशन होता है ना, चलते रहते हैं चलते रहते हैं, ये पढ़ो वो पढ़ो, यही वैसे तुम्हारा पास जो बुक्स है वो सारे देखो, लिटरेचर पढ़ो, एटसेट्रा एटसेट्रा। ऐसा नहीं चलता यहाँ, यहाँ बहुत कुछ चलता है। So if you have stumbled upon this channel for the very first time and you have liked it, you have your own subscription button there. You can subscribe it with the bell icon and be a part of EduBlogging Shiksha Mantra. So let's end our video here. We are returning very soon. Until then, bye bye. Happy learning.